दोस्तों वीवो ने अपने Vivo S nineteen की सीरीज़ चाइनीज़ मार्केट के अंदर लॉन्च कर दिया और इस सीरीज़ के अंदर आपको दो फ़ोन लॉन्च देखने को मिलेंगे, जिसमें पहला Vivo S nineteen और दूसरा Vivo S nineteen Pro। और यही दोनों फ़ोन इंडियन मार्केट में भी आपको लॉन्च देखने को मिल जाएंगे, जिसमें Vivo S nineteen आपको Vivo V forty के नाम से लॉन्च देखने को मिलेगा और Vivo S nineteen Pro आपको Vivo V forty Pro के नाम से लॉन्च देखने को मिलेगा। तो आज की इस वीडियो में हम इसी फ़ोन के बारे में बात करने वाले हैं कि क्या इस फ़ोन की स्पेसिफिकेशन होने वाली है, कितने प्राइस रेंज में आपको इंडियन मार्केट में लॉन्च देखने को मिलेगा और कब तक लॉन्च होने वाला है। तो मेरा नाम है राहुल और आप सभी का स्वागत है Technical bar में, जहां पे आज हम बात करने वाले हैं Vivo S nineteen Pro के बारे में, A K A Vivo V forty Pro। तो स्टार्टिंग करते हैं सबसे पहले इस फ़ोन के लुक और डिज़ाइन को लेकर। यहाँ पर इस फ़ोन का लुक जो आपको कुछ ऐसा देखने को मिलने वाला है। पीछे आपको ट्रिपल कैमरा का सेटअप देखने को मिलेगा, एक एल ई डी फ्लैश देखने को मिलेगी और एक ऑरा लाइट होने वाली है। वहीं पर नीचे की तरफ आपको वीवो की ब्रांडिंग देखने को मिल जाएगी और इसकी बैक आपको ग्लास की देखने को मिलने वाली है, फ्रेम प्लास्टिक होने वाली है। और आगे की तरफ आपको पंच होल डिस्प्ले देखने को मिलेगी जो कि कर्व डिस्प्ले के साथ आने वाली है और कॉर्निंग गोरिल्ला ग्लास का प्रोटेक्शन भी देखने को मिलने वाला है। चलिए अब इस फोन के स्टोरेज और रैम के बारे में बात कर लेते हैं, जहां पर ये फोन आपको मल्टीपल वेरिएंट्स के अंदर देखने को मिलता है, जहां पर L P D D R five X की रैम और U F S four point zero का स्टोरेज टाइप देखने को मिलेगा। वहीं पर इसके एंड्रॉइड वर्जन और यू आई के बारे में बात करें तो आपको out of the box Android fourteen देखने को मिलता है।
और चाइनीज मार्केट में आपको ओरिजिन ओ एस के साथ लॉन्च देखने को मिला है, पर ये जब इंडियन मार्केट में लॉन्च होगा तो आपको फनटच फोर्टीन के ओ एस के साथ ही आने वाला है।
वहीं पर इस फोन के अंदर आपको I P sixty nine की रेटिंग भी देखने को मिलती है और डुअल स्टीरियो स्पीकर्स भी होने वाले हैं। वीवो एस सीरीज के अंदर डुअल स्टीरियो स्पीकर्स नहीं देता है, पर फोन के अंदर आपको डुअल स्टीरियो स्पीकर्स देखने को मिलते हैं, जो कि एक बहुत ही अच्छी बात निकल के आ जाती है।
पर इस
वहीं पर डिस्प्ले के ऊपर आपको फिंगरप्रिंट स्कैनर देखने को मिल जाएगा, फेस अनलॉक का भी फीचर होने वाला है, नैनो सिम कार्ड का स्लॉट देखने को मिलने वाला है। इस फोन के अंदर आपको three point five M M का जैक देखने को नहीं मिलेगा और वहीं पर इसके अंदर आपको डुअल स्टीरियो स्पीकर्स भी देखने को मिलने वाले हैं। इस फोन के बैटरी के बारे में बात करें तो इसके अंदर आपको five thousand five hundred M A H की बैटरी देखने को मिलती है, कि एटी what के फास्ट चार्जर के साथ आती है और चार्जर आपको बॉक्स के अंदर प्रोवाइड करवा दिया जाएगा।
जो
चलिए अब फ़ोन के डिस्प्ले के बारे में बात कर लेते हैं, जहां पर इसके अंदर आपको सिक्स पॉइंट सेवन इंचेस की one twenty hertz AMOLED screen देखने को मिलती है, जो कि कर्व डिस्प्ले के साथ आने वाली है। वहीं पर वन पॉइंट फाइव के का रेजोल्यूशन होने वाला है, फोर थाउजेंड फाइव हंड्रेड नीट्स की पीक ब्राइटनेस देखने को मिलती है। वहीं पर इस फोन के अंदर आपको एच डी आर टेन और डॉल्बी विजन का भी सपोर्ट देखने को मिल जाएगा, तो आपकी कॉन्टेंट वॉचिंग जो है बहुत ही अच्छी होने वाली है। इस फोन के प्रोसेसर के बारे में बात करें तो इसके अंदर आपको MediaTek Dimensity ninety two hundred plus का एक फाइव जी प्रोसेसर देखने को मिलता है, जो कि फोर एन एम पर बेस्ड होने वाला है, जिसका अंतुतु स्कोर आपको वन पॉइंट फाइव मिलियन से भी ज़्यादा का देखने को मिलता है। अब इस फोन के कैमरास के बारे में बात करें तो इसके अंदर आपको ट्रिपल कैमरा का सेटअप देखने को मिलने वाला है, जिसमें फिफ्टी मेगापिक्सल्स का मेन कैमरा जो कि ओ एस के साथ आने वाला है। वहीं पर एट मेगापिक्सल्स का आपको अल्ट्रा वाइड देखने को मिलेगा और फिफ्टी मेगापिक्सल्स का आपको टेलीफोटो लेंस देखने को मिलने वाला है। वहीं पर सेल्फी में आपको फिफ्टी मेगापिक्सल का सेल्फी कैमरा देखने को मिलने वाला है। वहीं पर इसकी एस सीरीज की तरह आपको डुअल एल ई डी फ्लैश देखने को मिलेगी फ्रंट में, तो लो लाइट में आपकी सेल्फी जो है वो बहुत ही अच्छी होने वाली है। तो ये थी इस फोन की सारी स्पेसिफिकेशन।
अब इस फ़ोन के लॉन्चिंग डेट और प्राइस के बारे में बात करें तो ये फ़ोन आपको मल्टीपल वेरिएंट्स के अंदर लॉन्च देखने को मिला है, जहां पर चाइना के अंदर ये लॉन्च हो चुका है। तो चाइना के अंदर एट जी बी और one twenty eight G B का प्राइस जो आपको तैंतीस सौ युआन देखने को मिलता है, जिसको इंडियन करेंसी में कन्वर्ट करें तो आपको थर्टी एट थाउजेंड के आसपास देखने को मिलता है। वहीं पर ये इंडिया में लॉन्च होगा तो इसकी प्राइस जो आपको अराउंड फोर्टी फाइव थाउजेंड के आसपास देखने को मिलने वाली है। इसके लॉन्चिंग डेट के बारे में बात करें तो वीवो वाले इसको इंडिया के अंदर थोड़ा लेट लॉन्च करेंगे, क्योंकि अभी वीवो ने अपनी वीवो वी थर्टी की सीरीज लॉन्च की है। मान के चलिए ये आपको इंडिया के अंदर बहुत ही लेट लॉन्च देखने को मिल रहा है, जहां पर ये आपको अक्टूबर नवंबर तक लॉन्च देखने को मिल जाएगा इंडिया के अंदर। आप कमेंट बॉक्स में बताइए कि ये फोन की आपको स्पेसिफिकेशन कैसी लगी और इस फोन की प्राइस जो है इंडियन मार्केट में लॉन्च हो तो कितनी होनी चाहिए। और आप चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, हम वीवो एस नाइनटीन के बारे में भी एक वीडियो बहुत ही जल्द लाने वाले हैं, तो उसके लिए आप चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। आप कमेंट बॉक्स में बताइए कि ये वीडियो आपको कैसी लगी और Technical bar को सब्सक्राइब भी जरूर कर लीजिए। हम मिलते हैं आपको नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय। हाँ मुझे पता है मैंने बहुत बार सब्सक्राइब सब्सक्राइब बोल दिया, तो कर दो यार प्लीज़।